नन्नी परिया ये कहानी ज्यादा पुरानी नहीं है ये कहानी है चार बहनों की मैग, जो, बेथ और अनी एक छोटे से गाउं में इनका छोटा सा घर था उनके माता पिता गरीब थे और इसलिए ये चारो बहने अपने माता पिता से कभी भी किसी चीज की मांग नहीं करती थी मैग जवान, खूपसूरत और बहुत समझदार थी जबकि जो बहुत ही होश्यार थी और इसलिए वो लेखक बनना चाहती थी बैथ, शर्मिली, नाजुक और उदार थी एनी सब से छोटी थी और इसलिए वो सभी बहनों की लाडली भी थी इन सभी का आपस में बहुत मजबूत रिष्टा था गाम वाले इन बहनों की समझदारी की तारिफ किया करते थे और इन्हें नन्ली परिया कहके बुलाते थे एक दिन उनके घर एक सैनिक आता है उनके पिता को लेने के लिए क्यूकि उनके देश में civil war शुरू हो जाता है मैं आपके लिए खबर लाया हूँ आपको हमारे साथ जल्दी चलना होगा क्योंकि शहर में civil war शुर गया है आप जल्दी से तयार हो जाएगे सारा परिवार ये ख़बर सुनते ही दुख्या पापा आप प्लीज मत चाहिए नहीं मेरे बच्चों मुझे जाना पड़ेगा अपने देश की रक्षा करने और ये मेरा कर्तब ने है आप जल्दी आना पापा मैं जल्दी ही वापस आ जाऊंगा तुम लोग रोना बंद करो मैग इन सब का ख्याल रखना जरूर पापा ये कहकर उनके पापा उस सैने के साथ चले गए कुछ दिन गोजर जाने के बाद जब पापा नहीं लोटे तो परिवार की हालत खराब हो गई उनके पास राशन लाने तक के लिए पैसे नहीं थे मैंग मैं तुम सब को पाल सकूँ इसकी कोशिश कर रही हूँ पर मुश्किल लग रहा है घबराओ मत मा कुछ ही दिनों की बात है एक बार पापा घर आ जाए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन तब तक न जाने क्या होगा मेरी समझ में नहीं आ रहा कि ये जंग क्यूं होती है शान्त हो जाओ मा एक दिन उनके लिए आर्मी ओफिस से खता आया जिसमें लिखा था क्या बात है मैग इसमें पापा के बारे में लिखा है वो जंग में बुरी तरह से जख्मी हुए है उनका इलाज चल रहा है और उनके साथ कोई होना चाहिए ताकि उनका ख्याल रख सके तब तो मुझे जाना होगा पर मैं कैसे जाओ मेरे पास तो पैसे भी नहीं है अब क्या करूँ चिंता मत करो मा तुम बस जाने की तयारी करो बाकी सब मैं देख लूँगी ये कहकर जो घर से बाहर गई और जब लोटी तो उसके हाथों में पैसे थे ये लो मा इससे तुम्हारा काम बन जाएगा इतने पैसे तुम कहां से लाई मैंने अपने बाल बेश दिये और पैसे कमाए ओ जो तुमने अपने खुबसूरत बाल बेश दिये कोई बात नहीं मान लेकिन जो हम कुछ और भी सोच सकते थे अखिर तुमने ऐसा क्यों किया फिकर नौट बहना बाल तो फिर से उगेंगे जो रात भर सो नहीं पाई और फूट फूट कर रोती रही तभी मैग ने आकर उसे सहलाया जो उठी तो उसने देखा मैग सामने बैठी थी जो मैग के गले लगकर रोने लगी शान्त हो जाओ जो सब को जल्दी ठीक हो जाएगा जब उनकी माँ हॉस्पिटल चली गई तब चारो बहनों ने घर की बागडोर संभाल ली वो सारा काम करने लगी सफाई करना, खाना बनाना और साथ में मौज मस्ती भी एक दिन बैठ बिमार पड़ गई उसे तेज बुखार था और वो ठंड से कांप रही थी तीनों बहनों ने उसके बहुत देख बाल की लेकिन बुखार उतर ही नहीं रहा था सभी कुछ चिंता होने लगी हमें अब डॉक्टर को बुलाना चाहिए डॉक्टर को तो बुला लेंगे लेकिन डॉक्टर की फीज कैसे देंगे हमारे पास पैसे कहा है मेरे पिकी बैंक में कुछ पैसे है उससे कुछ नहीं होगा रहने दो मैं जल्दी ठीक हो जाऊंगी मैं डॉक्टर को लेके आती हूँ और उनकी फीज सबसे पहले हमें बैत का इलाज करना है बरफीला मौसम था और जो परवा किये बिना जैसे तैसे डॉक्टर के घर पहुँची उसने सारी बाते उनको बताई डॉक्टर ने उसकी बात मानी और घर आए मैंने इसकी ठीक से जाच कर ली है बस मामोली सा बुखार है चिंता मत करो ये जल्दी ठीक हो जाएगी ये तो अच्छी बात है डॉक्टर साहब लेकिन लेकिन क्या दर असल बात ये है की बोलो बोलो बात क्या है बेटी डॉक्टर हमारे पास आपको देने के लिए पैसे नहीं है हमें माफ कीजिए आप इलाज तो करेंगे न अच्छा तो ये बात है तुम लोग बिल्कुल भी फिक्र मत करो मैं इसका इलाज जरूर करूँगा और ये मेरा फर्ज है पैसे का क्या वो तो मैं बाद में भी ले सकता हूँ जब तुम्हारे माबाप आए आप कितने अच्छे हैं डॉक्र साब तुम ने बैट के लिए कुछ दवाईया दी और बेहनों ने उसका अच्छे तरह खयाल रखा बैट धीरे धीरे ठीक हो रही थी और अपनी मा को याद कर रही थी मा कहा हो तुम प्लीज जल्दी आजाओ तुम्हारे याद आ रही है मुझे आपकी जरूरत है प्लीज घर जल्दी आजाओ बैट होसला रखो रो मत ममी आ जाएगी तुम बस जल्दी ठीक हो जाओ हम मा को एक खत लिखेंगे हाँ हाँ मा जल्दी आ जाएगी और उसी वक्त उनकी मा ने घर में कदम रखा सभी मा को देखके बहुत खुश हुए मा ममी मा तुम आ गई? ओ मेरे प्यारे बच्चों तुम सब को देखके मजे बहुत खुशी हो रही है बैथ भी अपनी मा को देखकर बहुत खुश हुई देखो मा आ गई बैथ, अब तो तुम खुश हो ना? इसके बाद मा ने बैथ की बहुत अच्छी तरह देख भाल की कुछ ही दिनों में बैथ ठीक हुई और जब सर्दी का मौसम और बढ़ गया तो मैग को अपने परिवार की चिंता होने लगी मा, पापा वापस घर कब आएंगे? वो बुरी तरह जखमी हुए थे और उनकी एक टांग भी तूट गई थी पर अब वो खत्रे से बाहार हैं और वो घर कभी भी वापस लोट सकते हैं पापा की बहुत यात आती है मैं समझ सकती हूँ ऐसे दोर से जिन्दगी में कोई भी कभी ना गुजरे ऐसा मत कहो मा ऐसी मुश्किल घड़ी ही हमें बहुत कुछ सिखाती है यानि किसी भी मुसीबत के वक्त हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए तुमने सही कहा मैंग कुछ ही दिनों में क्रिस्मस का त्योहार आने वाला था मा और मैग ने किसी तरह क्रिस्मस ट्री का इंतिजाम किया लेकिन नन्ही आनी को तो गिफ्ट चाहिए था मुझे इस साल क्रिस्मस में एक नाया ट्रेस चाहिए मुझे मेरे सपनों का राजकुमार मिल जाए मुझे एक बड़ा सा पियानो चाहिए बताओ तुम क्या चाहती हो मैग मैं चाहती हूँ कि इस बार हम सब मिलकर क्रिस्मस का त्योहर मानाए बहुत अच्छी बात है मैग क्रिस्मस के त्योहर पर सभी उदास थे क्योंकि किसी की भी विश पूरी नहीं हुई वो सब भी परेशान थे पर उन्हें कोई शिकायत नहीं थी उनकी किस्मत इतनी खराब थी कि उनके पास मिठाई खाने के लिए भी पैसे नहीं थे तभी किसी ने दर्वाजा खट-खट आया इस वक्त कौन हो सकता है? कौन है? कौन है? मैं जाकर देखती हूँ नहीं एनी, रुक जाओ तूफानी, भावा से दर्वाजा अपने आप खुल गया सामने उनके पापा खड़े थे सभी लड़कियां पापा के पास दोड़ी पापा, पापा, ओ पापा ओ मेरे प्यारे बच्चों, तुम ठीक हो ना ये तो क्रिस्मस का सबसे प्यारा और अच्छा गिफ्ट है मेरी क्रिस्मस आनक देखकर पूरा परिवार खुशी से जूमोठा और उन्होंने क्रिस्मस का त्योहर मजे से मनाया क्रिस्मस